ऐतिहासिक स्थल तिलवाड़ा। तिलवाड़ा ऐतिहासिक स्थल राजस्थान के बाड़मेर ज़िले के बालोतरा तहसील मुख्यालय से 16 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में लूनी नदी के बाएँ किनारे पर स्थित है। प्रमुख तथ्य, तिलवाड़ा का उत्खनन कार्य उन्नीस ईस्वी में एन मिश्रा, पूना, विजय कुमार, राजस्थान, राज्य पुरातत्व एवं संग्रहालय तथा एल सी लेसनिक हीडलबर्ग विश्वविद्यालय के नेतृत्व में किया गया। इस स्थल से प्राप्त सांस्कृतिक जमाव 60 सेंटीमीटर का है। इसकी सतह पर लघु पाषाण उपकरण तथा मृदपात्रों के ठीकरे मिलते हैं। उत्खनन में यहाँ से फर्श के चारों ओर गोल पत्थर जमाए हुए मिले हैं। तिलवाड़ा से गोल झोपड़ियों के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। यहाँ से एक 70 सेंटीमीटर गहरा एवं 20 सेंटीमीटर मुख वाला गड्ढा मिला है, जो उत्तरोत्तर नीचे की ओर संकरा होता गया है। इस गड्ढे में कुछ मृदपात्रों के टुकड़े व हड्डियाँ तथा राख मिली हैं। इस स्थल से क्वार्ट्ज, क्वार्ट्जाइट, चर्ट एवं कार्नेलियन से बनी हुई क्रोड, ब्लेड, ट्रेपीज, पॉइंट तथा ट्रायंगल इत्यादि उपकरण उपलब्ध हैं। यहाँ से प्राप्त मृद पात्रों के टुकड़े निसंदेह चौक निर्मित हैं। यहाँ से कुचली हुई हड्डियाँ मिली हैं। वे निश्चित रूप से बड़े जानवरों की हैं, जिसमें वन महिष, वृषभ, सुअर आदि मुख्य हैं। पक्षियों का मांस इस काल का मानव बहुत अधिक चाव से खाता था। छोटे छोटे तीरनुमा उपकरणों की उपस्थिति इसका स्पष्ट संकेत देती है। उत्तर पाषाण काल राजस्थान में लगभग दस हज़ार वर्ष पूर्व प्रारंभ होता है। तिलवाड़ा से उत्तर पाषाण युगीन उपकरण मिले हैं। इस युग में उपकरणों का आकार छोटा और कौशल से भरपूर हो गया था। लकड़ी तथा हड्डी की लंबी नली में गोंद से चिपकाकर इन उपकरणों का प्रयोग प्रारंभ हो गया था। राजस्थान के बागौर के अतिरिक्त तिलवाड़ा ही ऐसा क्षेत्र है जहाँ से इतने वृहद स्तर पर उत्तर पाषाण कालीन पुरा सामग्री प्राप्त हुई है। तिलवाड़ा में ही अकबर की सेना व बैरम खान के मध्य युद्ध में बैरम खां की पराजय हुई थी। अहिछत्र रामपुर के निकट स्थित अहिछत्र लौहयुग 1500 ईसा पूर्व से 1800 ईसा पूर्व का एक प्रसिद्ध शहर था, जिसका उल्लेख महाभारत में पांडवों की राजधानी के रूप में कई बार किया गया है। वर्तमान समय में इसके अवशेष ही रह गए हैं, जिनसे ज्ञात होता है कि यहाँ चित्रित धूसर मृदभांड अर्थात पेंटेड ग्रेवेयर कल्चर संस्कृति को अपनाया गया था, जो लौह युग की प्रमुख विशेषताओं में से एक थी। ये लाल और काले मृदभांडों के बाद प्रचलन में आई। यहाँ उत्तर पांचाल की राजधानी थी।
प्रमुख तथ्य, अहिछत्र सोलह जनपदों में से एक पांचाल की राजधानी था। ये उन पुरातात्विक स्थलों में से एक है, जिसने लगातार विद्वानों और शोधकर्ताओं का ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया है। प्रसिद्ध पुरातत्वविद कनिंघम चीनी यात्री ह्वेनसांग के मार्ग का पता लगाते हुए अठारह से चौसठ के दौरान यहाँ पहुँचे। इन्होंने इस क्षेत्र का गहनता से अध्ययन किया। अपने विवरण में इन्होंने बताया कि अहिछत्र रामनगर गाँव के निकट स्थित एक क्षेत्र है, जो 30 से 35 फीट ऊँची प्राचीर से घिरा हुआ त्रिकोणीय आकृति का पश्चिम में एक मीटर लंबा क्षेत्र है तथा पूर्व में ये 2000 से अधिक मीटर तक फैला हुआ है। मौर्य सम्राट अशोक ने यहाँ अहिछत्र नामक विशाल स्तूप बनवाया था। जैन सूत्र प्रज्ञापणा में अहिछत्र का कई अन्य जनपदों के साथ उल्लेख है। चीनी यात्री युवान च्वांग जो यहाँ 640 ईस्वी के लगभग आया था, नगर के नाम के बारे में लिखता है कि किले के बाहर नागनहद नामक एक ताल है, जिसके निकट नागराज ने बौद्ध धर्म स्वीकार करने के पश्चात इस सरोवर पर एक छत्र बनवाया था। अहिछत्र के खंडहरों में सबसे अधिक महत्वपूर्ण डूह एक स्तूप है, जिसकी आकृति चक्की के समान होने से इसे स्थानीय लोग पिसनहारी का छत्र कहते हैं। ये स्तूप उसी स्थान पर बना हुआ है, जहाँ किंवदंती के अनुसार बुद्ध ने स्थानीय नागराजाओं को बौद्ध धर्म की दीक्षा दी थी। यहाँ से मिली हुई मूर्तियाँ तथा अन्य वस्तुएँ लखनऊ के संग्रहालय में सुरक्षित हैं। महाभारत में इसे अहिक्षेत्र तथा छत्रवती नामों से भी अभिहित किया गया है। जैन धर्म विविध तीर्थ कल्प में इसका एक अन्य नाम संख्यावती भी मिलता है। एक अन्य प्राचीन जैन ग्रंथ तीर्थमाला चौत्यवंदन में अहिक्षेत्र का शिवपुर नाम भी बताया गया है। जैन धर्म ग्रंथों में अहिछत्र का एक अन्य नाम शिवनयरी भी मिलता है। टॉलमी ने अहिछत्र का अधिसद्रा नाम से उल्लेख किया है। ओरछा ओरछा मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड संभाग में बेतवा नदी के किनारे स्थित है। झांसी से महज 16 किलोमीटर दूर ओरछा महलों और मंदिरों के लिए जाना जाता है। कभी बुंदेलखंड की राजधानी रह चुकी ये जगह आज छोटा सा शहर है। आज भी यहाँ पुरानी इमारतों के खंडहर बिखरे पड़े हैं। प्रमुख तथ्य, मध्यकाल में यहाँ परिहार राजाओं की राजधानी थी। परिहार राजाओं के बाद ओरछा चंदेलों के अधिकार में रहा। चंदेल राजाओं के पराभव के बाद ओरछा श्रीहीन हो गया। उसके बाद में बुंदेलों ने ओरछा को राजधानी बनाया और इसने पुनः अपना गौरव प्राप्त किया। राजा रुद्र प्रताप 1501 से 1531 ईस्वी वर्तमान ओरछा को बसाने वाले थे। 1531 ईस्वी में इस नगर की स्थापना की गई और किले के निर्माण में आठ वर्ष का समय लगा। ओरछा के महल भारती चंद के समय पंद्रह ईस्वी में बनकर पूर्ण हुए और राजधानी भी इसी वर्ष पुरानी राजधानी गढ़कुंडार से ओरछा लाई गई। अकबर के समय यहाँ के राजा मधुकर शाह थे, जिनके साथ मुगल सम्राट ने कई युद्ध किए थे। जहांगीर ने वीर सिंह देव बुंदेला को, जो ओरछा राज्य की बड़ौनी जागीर के स्वामी थे, पूरे ओरछा राज्य की गद्दी दी थी। वीर सिंह देव ने ही अकबर के शासनकाल में जहांगीर के कहने से अकबर के विद्वान दरबारी अबुल फजल की हत्या करवा दी थी। शाहजहां ने बुंदेलों से कई असफल लड़ाइयां लड़ी, किंतु अंत में जुझार सिंह को ओरछा का राजा स्वीकार कर लिया गया। बुंदेलखंड की लोक कथाओं का नायक हरदौल वीर सिंह देव का छोटा पुत्र एवं जुझार सिंह का छोटा भाई था। औरंगज़ेब के राज्यकाल में छत्रसाल की शक्ति बुंदेलखंड में बड़ी हुई थी। ओरछा की रियासत वर्तमान काल तक बुंदेलखंड में अपना विशेष महत्व रखती आई है। यहाँ के राजाओं ने हिंदी के कवियों को सदा प्रश्रय दिया है। महाकवि केशवदास वीर सिंह देव के राजकवि थे। पृष्ठ संख्या अठावन। थानेश्वर। थानेसर या थानेश्वर या स्थानीश्वर हरियाणा का एक ऐतिहासिक नगर एवं हिंदुओं का तीर्थ है। ये सरस्वती घग्गर नदी के तट पर स्थित है। प्रमुख तथ्य, थानेश्वर वर्तमान में अंबाला एवं करनाल के मध्य में स्थित है। संस्कृत साहित्य विशेषकर हर्षचरित में थानेश्वर का वृहद उल्लेख मिलता है। ये नगर सरस्वती तथा दृषदवती नदी के मध्य बसा हुआ था। इसे ब्रह्मावर्त क्षेत्र का केंद्र बिंदु माना जाता था। आर्यों ने सबसे पहले यहीं निवास किया था। छठी शताब्दी के उत्तरार्ध में थानेश्वर पुष्यभूति वंश के शासकों की राजधानी बना था। वर्धन वंश के प्रथम शक्तिशाली सम्राट प्रभाकर वर्धन ने इस स्थान को अपनी राजधानी बनाया था। पुष्यभूति शासक प्रभाकर वर्धन ने थानेश्वर को मालवा, उत्तर पश्चिमी पंजाब एवं राजपूताना का केंद्रीय नगर बनाया। 1014 में थानेश्वर पर महमूद गजनवी ने आक्रमण कर यहाँ स्थित पवित्र चक्र स्वामी मंदिर को नष्ट कर दिया। तृतीय मराठा युद्ध के पश्चात ये ब्रिटिश साम्राज्य के अंतर्गत आ गया।